POCO का budget phone POCO C50 लाँच हो चुका है और इस वाले वीडियो में आप इसके बारे में बात करने वाले POCO का C series एक budget category phone होता है जिसमें आपको काफी सस्ते प्राइस में बहुत सारे features मिलते हैं के बारे में देखते हैं इस वाले वीडियो में बॉक्स की पिछे फिंगर्प्रिंट सेंसर 6.52 इंच का डिस्पे मिलने वाला बारे में लेकिन दोज़ार बोलना पड़ेगा और बॉक्स के साइट में यहां पर सिम एक्शन पिन मी मिल जाएगा आपको बड़ा छुपा कर रखा इसको और ज्यान की पुस्तक छोड़ देते हैं करते हैं साइट में और बात करते हैं फोन की बारे में फोन के आप देख सकते हैं एक लिदल वड़ा टेक्श्चर है और साइट से सेम बॉड़े को कंटीनू किया गया है नीचे में आपको 3.5 जैक है और यहां पर चार्जिंग पोर्ट माइक तॉप में माइक नहीं है इसक बजेट फ्रेंडली फोन में ऐसा होता है और अगर डिजाइन के बारे में बात करें फोन पर लेधर टेक्स्चर है और अच्छा लगता डिजाइन मतलब अगर मैं से कान पर लगा रहा हूं तो क्या लग रहा है कितना सस्तफ हो नहीं है इसकी प्रैसिंग एक्चुल में 6,500 प्रैसे 6,200 रुपे मेरे इसाब से 6,000 में इसका डिजाइन काफी तहड़ा बनाया नहीं है कि आपको Android 12 गो का सपोर्ट मिला है और उसके हिसाब से ब्राइट इनफ डिस्पले मतलब आउट्डोर में राइट सरी लाइट में तो दिक्कत हो सकते आपको लेकिन अभी शाम का और अमनों फोन को अराम से यूज कर सकते हैं को दिक्कत नहीं होगी इसके अंदर और फोन के अंदर आपको सिंगल स्पीकर से सपोर्ट मिलता है उपर के साइड में तो एक बार भाई गना चलाते है आउट्डोर में देखते हैं कितना अच्छा स्पीकर है वाल्यूम फूल थोड़ा से दूर जाते हैं कहां तक आवाज जाती है एक बजट फोन और स्पीकर कुछ आदा एक्स्टार नहीं नहीं है लेकिन आप आउट्डोर में एक्सपेक्ट मत करो कि इसको प्ले करोगे और डैंस करोगे एक बार इंडोर स्पीकर पर देख लेथे सेम संग प्ले कर के बारे में एट में पिसल का मेन सेंसर है दूसर वाला सेंसर क्यों वीजे सेंसर है जो कि लाइट सेंसर होता थोड़ा बहुत कभी कभी हल्प कर देता है और से कैमर युआ कुछ ऐसा मिलेगा आपको बहुत लाग भी करता है यहां पर सबसे पहले इसका इक बार फोकस टेस फोकस देखरो यह है पोको सी फिफ्टी के कैमरा से अब यहनों सिल्फिक आप में ट्राइ कर रहे है और अच्छल में बजट फोन के साप से आउट्डोर लाइटिंग में अच्छी फोटीज रिकॉर्ड कर पा रहा है सब्राइजिंग और अभी आप देखों का पांच बच के पनलमेंट हो रहा है लाइटिंग उतनी मी जाद अच्छी नहीं है लेकिन भाई इसने काम बच्छा किया और एक बर इसका रेर कामरा ट्राइ करते हैं तो दोस्तों यह वाले फोटेज हमें रिकॉर्ड कर रहे है और एक बर जूम करता हूं मैं तो मैक्सिमम यहां पर फो चैनल रिजल्ट है उसकी कहानी थोड़ी डिफ्रेंट है दोस्तों आप देखो जूम किया मैंने यहां पर हलका से स्ट्रगल किया है इसने चश्मे पर बाल भी हलका बूल कर रहा है लेकिन ओवराल जो फोटो है वह काफी सही लग रही है इस वाली फोटो में आप देख से और जो इस डिटेक्शन है वह एवरेज में काऊंगा मतलब अगर आप दूर से फोटो देख रहे हो तो अच्छा ही लग रहा है इस फोटो में क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है लेकिन कलर और स्किन टोन फिर भी अच्छे है ओवराल सिंपल वर्ट्स में इसका कैमरा फ तो अपको हलका हलका शटर आही रहा है देखो यहां पर फिर से आरा शटर और ऐसा हलका फूल का लग आपको फोन में बहुत जगा पर मिलने वाला और जो प्रोसेसर इसके अंदर दीलियो एट ट्वट्वट्ट्य तू मिलेगा अब यह वाला प्रोसेसर आपको एक बहुत करोगे तोड़ा सा कलर शिफ्ट हो रहा है लेकिन फॉर प्राइस पॉइंट एक अच्छी डिस्प्ले में गाऊंगा इसको वैसे मोबाइल के अदर आपको प्री लोडेट नेट्फिक्स मिल जाएगा नेट्फिक्स भी इसको पर प्ले हो जाएग आपको और आम से को इसमे अच्छा मिलने वाला आपको बस कुछ आइकन से वह थोड़ा से चेंज मिलेंगे और यहां पर फिंगर्पिंट सेंसर मिल रहा देखने को इसकी स्पीड डिखा जाता हूं आपको टैप किया खुल गया थोड़ा से लो तो है टैप किया खुल गया टैप करने बाद हलका से आपको बाद करें इस फोन के बारे में मुझे ला फोन काफी जड़ा अच्छा सा लगा है मत अब इसका डिजाइन काफी मिनिमल सा है इसके आपको एक ग्रीन क्लर अविलेबल है दोने क्लर काफी सही है और इसके प्राइसिंग आपको थोड़ी रॉपी रॉपी और शाज मिलेगा आपको 3GB वाला यह लेना ज्यादा अच्छा रहेगा तो लंबा चलेगा अगर आपको अच्छा लगा तो आपको जाकर ट्राइकर सो ले सकते हो इसको लिए डिस्क्रिप्टिन डाल देंगे नॉर्मल जितने भी काह में कॉलिंग वालिंग होगे वाट्सिप हो गय भाई बाहर जाके फोडो भी ले लेना और इसी के साथ इसले वीडियो के लिए रखते हैं आपको वीडियो पसना आगया होगा ओगों का सीफिफ्टी मैं रिगमेंड कर रहा हूं मुझे तो अच्छा लगा तो मिलते हैं किसे और नए वीडियो में तब तक लिए गुडब